मुक स concerns about Clipper Clipper होता कि ya जो कोब भी वेबफ़र्म है उसको क्लिप कर दो जैसे यह क्लिप कर दिया जारा जे पॉसले नेगेटिव है इसको क्लिप कर दिया ठीक है यह पॉजेटिव और नेगेटिव होता है अगर इसमें कोईए को लिए बाइस ही पॉजटिव दिए और या नेगेटिव पिए थो यह Immediately Southwest ठीय के लिए अगर कर दोया तो डायोट कियो हो जाएगा और फ्वॉर शोर्ट सर्कीट हो में कब जैसे forward-wise positive तर्मिल या गर इसको negative पॉजिटेव में connect कर दिया तो यह जाएगा ? डायोड जो हो गया ? वो बहुत हो जाएगा ? reverse biased हो जाएगा the reverse biased हो जाएगा ? तो क्या हो जाएगा ? डायोड अफ हो जाएगा ? आप मतलब ओपन सर्कृट इस तरीके सा आपने जहां भी डायट लगाया है और रिवर्स बाइस को देखके आपने क्या करना है उसको सर्कृट में डायट को एक्वर्डिंगली चेंज करना देन यू विए अब तो यह तो यह तो यह कुछ इसके टाइप से जो मैंने पहली ब इसका है तो इस तरीके से हमने लास्ट कोशन जो देखा था लास्ट कोशन में हमने प्रैक्टिकल डायट का यूज किया था जिसमें इसको हमने रिप्लेस किया था 0.7 वोल्टेज से और वी आर गेटिंग दा आउट्पूट एक्वर्डिंग ली ठीक है तो फॉर एक्जाम दिए 4.7 k 5 volt एं डायोड इस प्रैक्टिकल डायट ओके नौट आइडल डायट तो फर्स्ट अफल वाट व्याव तो दू इंपूट आपको दिया है इंपूट आपको सपोस्कर स्कॉर वे पल्स ती है यह प्लस 10 वोल्ट है और यह माइनस 10 वोल्ट है यह क्या है 0 2 T by 2 सबसे क्या करना है सबसे आप पहले आपने positive स्टू प्लस भी को लेना तो इस में क्या आएगा आपने सर्क्रीट को क्या किया positive voltage और दो यह यह forward wise दो देयागा क्योंकि यह पॉज़ित्टीन लेगल यह पॉजितिव के साथ पॉजिटिव आएगा तो यह चाहिए यह फॉर्वाइज लोग एक एक वोल्टेज सोर्स में रिप्लेस हो जाएगा वोल्टेज सोर्स का सिलिकन है तो 0.7 वोल्ट ठीक है अब फिर यह वोल्टेज सोर्स और यह रेजिटर इसका आउटपूट वोल्टेज आपने निकालना ह ठीक है तो आउटपूट वोल्टेज आप के वे लगा होगे इसमें इस सर्किट में तो आउटपूट वोल्टेज आपका आजाएगा क्या है वी आउट इकल्स टू यह इन्पुट है वी आइम माइनस 0.7 प्लस 5 ठीक है तो यह आजाएगा वी आई यह दस वोल्ट है सब अच्क्रों एक्समों व्लटेज हम देखनें 10 ग तन माइनस 0.7 प्लस 5 बोल्ट है तो यह आजागा 14.3 त्रीक है यह तो हो गया पॉजिटिटिव केस में वेन वी आई इस वी इन थी पॉजिटिटिफ इन In the case of for 0 to T by 2, for negative part, for T by 2 to T. इस case में क्या है, when VI is negative, negative होने से क्या होगा, यह जो diode है, यह diode क्या reverse bias हो जाएगा, तो यह open circuit हो जाएगा, open circuit हो जाएगा, open circuit में यह जो resistor है, और कोई भी resistor है, तो यह open circuit है, यह input आपने दिया, negative, positive, तो यहाँ से open circuit में क्या होता है, current 0 flow होता है, current अगर 0 flow होगा, then it will, इधर भी current 0 flow होगा, तो current तो V0 क्या है, I into R हो, current अगर 0 है, तो output voltage 0 होगा, ठीक, तो output voltage क्या जाएगा, 0 volt, तो अगर हम इसको plot करें, output और, input क्या था, plus 10 volt, minus 10 volt, ठीक है, यही था, output से corresponding लिए क्या आया, हमने क्या निकाला, जब positive में हैं, तो 14.3 volt, यह output, तो 14.3 volt यहाँ पर, when it is positive, up to 0 to T by 2, up to when 0 to T by 2, then T, तो यह 0 to T by T तक 14.3 volt है, और T तक क्या है, इसका, reverse biased हो जाएगा, तो यह 0 हो जाएगा, तो diode यहाँ है, reverse biased है, तो it means it is off, ठीक है, तो V out क्या है, 0 है, तो यह आगए आपका V naught और यह आगा वीन, यह T, यह T, तो यह जो है, यह आपका क्या आगया, इसको कहते हैं, biased series clipper, क्यों, क्योंकि एक तो diet क्या है, series में तो लगा ही है, रेजिस्टर गे, लेकिन क्या है, यह biased भी है, diet के साथ क्या है, कोई biising की गई है, ऐसे circuit को हम बोले हैं, ऐसे clipper को बोले हैं, wise series clipper, ठीक है, इसमें एक चीज ध्यान देने वाली चीज है, जब हम square wave pulse को लेते हैं, तब तो यह ऐसे ही आएगा, इसमें तो फिर कुछ सोचने की जूरत नहीं है, कि 14.3V, जो कि यह straight है, अगर इसी जगे में हम input, इसी circuit में, if we are taking input as this, like ऐसे, यह है, प्लस 10V, और यह है, माइनस 10V, suppose करो, यह input voltage है, circuit, सेम circuit है आपका, यह diode है, पांच वोल्ट, और यह क्या रेजिस्टर, ठीक है, इनपूट आपने, तो यहाँ पे आपने calculate करना है, प्लस माइनस V0 क्या है, तो यह जो है, यह थोड़ा different हो जाएगा, क्यों, क्योंकि यह vary कर रहा है, sinusoidal waveform है, तो यह vary कर रहा है, ठीक है साथ, लेकिन यहाँ क्या, यह constant था, यह जबो, यह 10V constant था, तो 10V constant देगा, लेकिन यहाँ क्या है, starting में 10V देदेगा, तो 10V देने में क्या होगा, देखो यह जो है, वैसे यह इसको, क्या करेगा, इसको क्या कर रखा, फॉर्वड बाइस्ट कर रखा, देखो यह negative है, यह भी negative है, तो यह जो circuit है, यह forward biased हो रखा है, positive में तो कोई दिक्कत नहीं होगी, यह forward biased है, लेकिन जब negative होगा, तो negative में, जैसे positive में है, जैसे positive है, इसका अगर output, अगर हम ऐसे draw करें, तो देखो positive जो है, 0 to T by 2, suppose को यह T by 2 positive है, 0 to T by 2 तक T by 2 से T, जब हम positive waveform लेंगे, 0 to T by 2, उस case में क्या होगा, यह जो है, यह जब practical diet है, तो voltage source में replace हो जाएगा, on हो जाएगा, on क्यों होगा, क्योंकि यह जो 5V है, यह 5V था, यह भी क्या है, यह भी इसको forward wise provide कर रहा है, और यह तो forward wise provide करी रहा है, तो यह forward बाइस डाहेगा, कब तक positive cycle के लिए, तो यह इस तरीके से, तो output voltage वो ही आएगा, output voltage जो पिछले case में था, कितना था, output voltage 14.3V, ठीक है, output voltage 14.3V वो ही kvL लगा के आएगा, लेकिन, जब ही हम, जब ही हम negative pulse की बात करेंगे, जैसे यह जो है, यह ऐसा ही आएगा, 0 to T by 2 में, ठीक है, sorry, V0 के आएगा 14.3V, तो यह constant value आएगे 14. 0 to T by 2 तक, ठीक है, अब तो 0 to T by 2 तक ही है, उसके बाद, उसके बाद क्या होगा, उसके बाद यह, जब आप इसको negative में देखोगे, T equals 2 T by 2 2 T, तो इस case में क्या होगा, इस case में देखो, यह चीज़ ध्यान देने वाली चीज़ है, कि जब आप negative में दो गया, तो negative क्या करेगा, इसको reverse बाइस करेगा, जब यह ऐसा होगा, माइनस, प्लस, यह पांच वोल्टेज है, ठीक है, तो यह पांच वोल्टेज है, यह पांच वोल्टेज है और यह रेजिस्टेंस है, इस case में क्या होगा, यह reverse बाइस तो नेगेटिव में होना ही चीज़िए, लेकिन, पांच वोल्ट तक क्या करेगा, यह इसको forward बाइस प्रोवाइट करेगा, समझ में आ रहा है, यह negative है, यह negative है, तो यह दोनों क्या है, यह 5 वोल्ट क्या है, इसको reverse बाइस प्रोवाइट करेगा, कब तक प्रोवाइट करेगा, जब तक, जब तक input voltage जो है, जब तक input voltage जो है, वो 5 वोल्ट स से ज्यादा ना आ जाया मतलब जब तक यह सबस्कूर यह फाइब वोल्ट है जब तक यह फाइब एक में थोड़ा से इसमें मुझे लगता है कि यह वी और जो होगा यह होगा वी इन कि वी इन माइनस प्लस 4.3 वोल्ट ठीक है प्लस 4.3 वोल्ट तो यह कुछ ऐसा नहीं आएगा कि वी नौट क्या है वी इन प्लस 4.3 वोल्ट देखो constant अगर वी इन अगर constant अस्वायर पे लिए तो constant में तो आप 10 वोल्ट लिखे 10 प्लस 4.3 वोल्ट लेकिन यहां कि यहां एक वैरेंग है तो हम वी इन को जब पुट करोगे आप जीरो जैसे यह वाली यह वाला पॉइंट तो यहां क्या आएगा यहां 4.3 वोल्ट आएगा यह ठीक है फिर यह एंक्रीज करेगा कब तक करेगा जब 10 वोल्ट आएगा तो और यह बिसकी वैलू क्या होनी चीए 14.3 वोल्ट लोनी चीएAPP फिर यह कब तक डेक्रीज होगँस कब तक 0 आएगा क्योंकि कि यह माइनस यह जो फाइब का जो यह है यह सको क्या गरेगा नेगेटिव सअथिल में इसको फौरड बाइस करेगा कब तक करेगा यह जब तकapan करेगा जब इन्पुट मोल्टेज की जो वालवाय्ब यह जादा जादा हो गई जैसे 5 वोल्ट से ज्यादा हो गई तो यह जो डायोड है वैं इन्पूट वोल्टेज ग्लेटर दन माइनस 5 वोल्ट उसी टाइम क्या होगा डायोड जो होगा विल भी रिवर्स बाइस्ट ओपन सरकेट और आउट पूट वोल्टेज वो के आजएगा जीरो व ट्रीक है लेकिन वह कब तक होगा में शेट किया है यहां तक यहां तक यहां से थो यहां से पीछे कहने तक है एसे तो यह जो पीछे जो यह जो नेगटिफ पार्ट से स्टार्ट हो रहा यह a similar न तो यह जो पार्ट है यह है यहाँ पे जिरो आएगा तो यह जो है यह क्या हैगा यह माइनस five volt है कीचे, ये समानी मैं है